हर महिने में दो चतूर्ठी होती हैं जोईने भगवान श्रीग गने श्रीकीतिती माना जाता है एक अमावस्या के बाद आने वाली शुलक पक्ष की चतूर्ठी को विनायक चतूर्ठी केहते हैं और पूर्णीमा के बाद आने वाली कृष्ण पक्ष की चतूर्थी को संकटी चतूर्थी कहते हैं विनायक चतूर्थी पर भगवान गनेश की पूजा करके बड़े से बड़े संकट को भी असानी से टाला जा सकता है विनायक चतूर्थी 30 नवंबर को है सबी देवताओं में से भगवान गनेश को सर्व प्रधम पूजनिय माना गया है कोई भी मंतर जाप ये पूजा करने की विधी गनेश जी की पूजा के बिना सपल नहीं होती है हमारे शास्त्र में विनायक चतूर्थी की महिमा का बहुत बड़ा महत्व है आपको बता देगी कैसे करे भगवान गनेश की पूजा विनायक चतूर्थी पर सबसे पहले सुबह के समय जल्दी उटकर सना नाधी करके लाल रंग के कप्रे डाल कर सूरे भगवान को तामबे के लोटे से अगर दे भगवान गनेश की मंदिर में एक जटा वाला नारियल और मोदक प्रसाद के रूप में चड़ाए गनेश भगवान को गुलाब के फूल और ओम गन गनपते नमम मंत्र का 27 बार जाप करें दोपेर पूजन की समय अपने घर में अपनी समार्थ के अनुसार पीतल तामबा अत्वा सोने या चांदी से निर्मित गनेश प्रतीमा साफित करें पूजन करके श्री गनेश की आर्थी करें और मोदक बच्चों में बाट दें अगर आप इन विधी से पूजा करते हैं तो आपकी हर मनुकामना पूर्ण होगी बियर रिपोर्ट दिववदर्शन